Hello friends, welcome to A twenty four knowledge A official YouTube channel. आज के इस वीडियो में हम बात करने वाले हैं मुख्यमंत्री Ayushman Arogya Yojana 2024 के लिए कैसे आप आवेदन कर सकते हैं, इसके स्टेप बाय स्टेप प्रोसेस के बारे में हम बात करने वाले हैं इस वीडियो में। और इससे रिलेटेड जो भी जानकारी आपको चेक करनी है ये आप फ्रेंड्स जन सूचना पोर्टल पर जाकर आप चेकआउट कर सकते हैं। यहाँ पर आपको मल्टीपल लिंक्स मिल जाएंगे जिसमें आप इसकी जो फ्रेंड्स बेनिफिशियरी डिटेल्स हैं वो आप चेक कर सकते हैं। इसके बाद अपना स्टेटस भी चेक कर सकते हैं कि आपका जो फ्रेंड्स स्टेटस है वो अप्रूव्ड है और यहाँ पर ये ऑन है या नहीं है, मतलब सुविधा आपको मिल सकती है नहीं मिल सकती है, इसकी जानकारी स्टेटस में आप जाकर चेकआउट कर सकते हैं। इसके अलावा इस योजना के अंतर्गत आने वाले जितने भी हॉस्पिटल हैं उन सभी की लिस्ट आपको यहाँ पर देखने को मिल जाती है। तो यहाँ पर फ्रेंड्स आपको जो डिटेल्स हैं वो आपको इस पोर्टल पर देखने को मिल जाती हैं। साथ में आप इस पोर्टल पर अगर आना चाहते हैं तो आपको डायरेक्ट लिंक वीडियो डिस्क्रिप्शन में मिल जाएगा जॉबरासा डॉट कॉम पर, वहाँ पर जाकर भी आप इसकी डिटेल्स को चेकआउट कर पाएंगे। तो ये फ्रेंड्स यहाँ पर जो ये पोस्ट है ये मुख्यमंत्री Ayushman Arogya Yojana 2024 के लिए है। इसके लिए अगर आप आवेदन करना चाहते हैं तो कैसे आपको आवेदन करना है, स्टेप बाय स्टेप प्रोसेस के बारे में हम बात करने वाले हैं। और इस वीडियो को स्टार्ट करने से पहले अगर अभी तक आपने हमारे चैनल को सब्सक्राइब नहीं किया है, सब्सक्राइब करें, शेयर करें, लाइक करें, जिससे आपको आने वाली सारी अपडेट्स मिल सके। तो यहाँ पर फ्रेंड्स देखिए ये इसका ऑफिशियल पोर्टल है अप्लाई करने का, राजस्थान सिंगल साइन ऑन का। अब देखिए अगर आप S S O I D अगर आपने बना रखी है तो आप डायरेक्टली लॉगिन कर सकते हैं, और अगर अपनी S S O I D को अगर आप भूल गए हैं तो फ्रेंड्स आपको यहाँ पर फॉरगेट S S O I D का ऑप्शन मिलता है। आप यहाँ से आपकी S S O I D को दोबारा से रीजनरेट कर सकते हैं। पासवर्ड भूल गए हैं तो आप यहाँ पर फॉरगेट पासवर्ड भी कर सकते हैं। अगर आप पहली बार रजिस्ट्रेशन कर रहे हैं तो रजिस्ट्रेशन टैब पर क्लिक कीजिए। दो ऑप्शंस आपके सामने आएंगे, या तो जन आधार के माध्यम से आप यहाँ पर जन आधार को सेलेक्ट करेंगे, जन आधार आईडी आप यहाँ पर दीजिए और उसके बाद अपने रजिस्ट्रेशन को आप कंप्लीट कर सकते हैं। और अगर आप सिंपली गूगल से अगर यहाँ पर रजिस्ट्रेशन करना चाहते हैं तो आप गूगल को सेलेक्ट कर सकते हैं। इसके बाद फ्रेंड्स आप अपने जो गूगल आईडी है उसके माध्यम से फ्रेंड्स आप यहाँ पर आपका जो अकाउंट है वो क्रिएट कर लेंगे। और फ्रेंड्स यहाँ पर देखिए आपको जो आपकी S S O I D है वो आपको यहाँ पर शो करेगी। अगर आप इस S S O I D में कुछ चेंजेस करना चाहते हैं तो आप यहाँ पर कर सकते हैं। आपको फ्रेंड्स आपके ऊपर डिपेंड करता है, बस ये यहाँ पर एक ग्रीन होना चाहिए। अगर ये ग्रीन है तो आपका फ्रेंड्स S S O I D आपका यहाँ पर क्रिएट हो जाता है। अब आपको यहाँ पर एक पासवर्ड क्रिएट करना होगा। पासवर्ड कैसा होना चाहिए तो इसके लिए फ्रेंड्स यहाँ पर देखिए मैं आपके सामने सैंपल शो कर रहा हूँ, तो आप यहाँ पर पासवर्ड देख रहे होंगे। जैसे फ्रेंड्स यहाँ पर आप देखिए कैपिटल लेटर्स यूज़ कर सकते हैं, आप यहाँ पर स्मॉल लेटर्स यूज़ कर सकते हैं, आप यहाँ पर नंबर्स यूज़ कर सकते हैं और आप यहाँ पर जो फ्रेंड्स स्पेशल कैरेक्टर है वो आप यहाँ पर यूज़ कर सकते हैं। तो ये फ्रेंड्स इस तरह से पासवर्ड आप बना सकते हैं, या फ्रेंड्स सिंपली आपको जो पासवर्ड है वो अगर आप बनाना चाहें तो आप यहाँ पर केवल अल्फ़ाबेट से भी आप यहाँ पर जो आपका न्यूमेरिकल वैल्यू है उससे भी पासवर्ड बना सकते हैं। तो आपको जो पासवर्ड याद रहे उसके अकॉर्डिंग आपको पासवर्ड बनाना है और उसके बाद आपको यहाँ पर आपका रजिस्ट्रेशन प्रोसेस कंप्लीट कर लेना है।
इसके बाद फ्रेंड्स जब अपना यहाँ पर आप friends S S O I D create कर लेंगे तो आपकी S S O I D और जो पासवर्ड आपने क्रिएट किया है और ये कैप्चा कोड है, ये डालकर आप सिंपली यहाँ से लॉगिन कर पाएंगे अप्लाई करने के लिए। इसके बाद फ्रेंड्स आपका देखिए जो डैशबोर्ड है ये ओपन हो जाएगा और डैशबोर्ड ओपन होने के बाद देखिए सबसे ऊपर आपको यहाँ पर देखिए ऑप्शन मिलता है एक अपडेट प्रोफाइल का। तो इस ऑप्शन पर क्लिक करके आप अपना जो भी प्रोफाइल है वो आप अपडेट कर सकते हैं। अगर नहीं भी करना चाहें तो कोई दिक्कत नहीं है, पर अगर आप यहाँ पर प्रोफाइल अगर आप क्रिएट करते हैं तो अपना प्रोफाइल को एक बार कंप्लीट ज़रूर कर लें। इसके बाद आपको यहाँ पर देखिए एक ऑप्शन मिलता है मुख्यमंत्री आयुष्मान आरोग्य योजना का। अगर इस डैशबोर्ड पर आपको ये ऑप्शंस नहीं मिलते हैं तो आपको यहाँ पर अदर ऐप्स के नाम से एक ऑप्शन मिलेगा, आप इस पर क्लिक करेंगे तो जितने भी ऑप्शंस आपके सामने यहाँ पर आते हैं वो ओपन हो जाते हैं। अब इसमें से आपको सर्च करना होगा मुख्यमंत्री आयुष्मान आरोग्य योजना, आप इस ऑप्शन पर क्लिक कर देंगे, आपको फ्रेंड्स इसके पोर्टल पर जो है जो लॉगिन कर दिया जाएगा, सेंड कर दिया जाएगा, जो कि फ्रेंड्स यहाँ पर इसको माँ योजना भी कहते हैं। माँ योजना क्या है? मुख्यमंत्री आयुष्मान आरोग्य योजना। तो ये फ्रेंड्स इस योजना पर भी आपको यहाँ पर सेंड कर दिया जाएगा। अब यहाँ पर मल्टीपल ऑप्शंस हैं जिसमें फ्रेंड्स आपको ट्रांजैक्शन मैनेजमेंट सिस्टम दिया गया है, सिटीजन सर्विस दी गई है, सर्विस रिक्वेस्ट दी गई है। साथ में फ्रेंड्स यहाँ पर देखिए आपको डैशबोर्ड भी दिया गया है और यहाँ पर एक ऑप्शन है रजिस्ट्रेशन फॉर माँ योजना। तो आप इस योजना के लिए रजिस्ट्रेशन अगर आपको करना है तो आप इस ऑप्शन वाले क्लिक पर क्लिक करेंगे तो आपको इस पर क्लिक करना है माँ योजना पर। अब यहाँ पर आने के बाद तीन ऑप्शंस आपके सामने यहाँ पर ओपन होते हैं। तो यहाँ पर देखिए आपको पहला ऑप्शन मिलता है जन आधार आईडी का। तो आप जन आधार आईडी सेलेक्ट करते हैं तो आपको यहाँ पर आपकी जन आधार आईडी टाइप करनी है। जन आधार का अगर आपने अभी सिर्फ रजिस्ट्रेशन करवाया है तो जो एक्नॉलेजमेंट नंबर है, आईडी है, वो आपको यहाँ पर देनी होगी। एग्जाम्पल आपको दिए गए हैं। अगर आप आधार कार्ड से करना चाहें तो आधार कार्ड नंबर आपको यहाँ पर देना होगा ट्वेल्व डिजिट का। तो तीन ऑप्शंस आपके सामने हैं, आप इनमें से कोई भी, तीनों में से कोई भी एक ऑप्शन को सेलेक्ट कर लें। जैसे आप जन आधार आईडी मान लीजिए सेलेक्ट करते हैं तो जन आधार आईडी नंबर आप यहाँ पर देंगे और उसके बाद यहाँ पर है सर्च बेनिफिशरी, तो आप यहाँ से इसे सर्च करेंगे। इसके बाद फ्रेंड्स यहाँ पर जैसे ही आप सर्च करते हैं तो फ्रेंड्स यहाँ पर देखिए नीचे आता है जनरेट पॉलिसी या रिन्यू पॉलिसी, तो फ्रेंड्स आपको इस ऑप्शन पर क्लिक करना होगा। इसके बाद फ्रेंड्स यहाँ पर देखिए नीचे स्क्रॉल करने पर आपके सामने यहाँ पर ऑप्शन एक ओपन हो जाता है, जहाँ पर फ्रेंड्स देखिए आपको यहाँ पर देखिए अभी आपका स्टेटस न्यू है, क्या आप पहली बार यहाँ पर रजिस्ट्रेशन कर रहे हैं। अगर आप रिन्यू करेंगे तो आपको यहाँ पर देखिए पहले से ही कोई एक आईडी मिलेगी, आपको उसको रिन्यू करना होगा। अब अगर आप आज यहाँ पर आज की कंडीशन में अगर आप अप्लाई करते हैं तो आपका जो ये कार्ड है ये फ्रेंड्स एक नवंबर से आपका एक्टिवेट होगा और इकतीस अक्टूबर तक जो है फ्रेंड्स ये एक्टिवेट रहेगा दो हज़ार पच्चीस में। तो यहाँ पर friends member for e sign का ऑप्शन है, आप इस पर क्लिक करेंगे। इसमें फ्रेंड्स आपके फ्रेंड्स जो मेंबर्स हैं उनकी लिस्ट आपको मिलती है। आपको फ्रेंड्स कोई भी ऑप्शन जो भी आप यहाँ पर सेलेक्ट करना चाहें वो आप सेलेक्ट कर सकते हैं।
इसके बाद फ्रेंड्स यहाँ पर देखिए कैटेगरी ऑप्शन है, तो आपको कैटेगरी पर जाना है। अब यहाँ पर फ्रेंड्स देखिए अगर आपका ये option small and marginal farmer का ओपन होता है, अब ये कैसे जानकारी आती है? ये जानकारी आती है आपके जन आधार से। अगर आपका जन आधार में अगर आपने वहाँ पर स्मॉल एंड मार्जिनल जो फार्मर है वो शो किया हुआ है तो एसएमएफ की आपकी जो, जो आपकी क्राइटेरिया है वो आ जाएगा। इसके अलावा अगर आप ईडब्ल्यूएस कैंडिडेट हैं तो आपका ईडब्ल्यूएस का जो क्राइटेरिया है वो जन आधार में आप अपडेट करा लें। तो यहाँ पर अगर आप फॉर्म को अप्लाई कर रहे हैं तो एक बार यहाँ पर जो जानकारी है वो फिल आप ज़रूर कर लें अपने जन आधार में। अगर आप यहाँ पर केवल पेड ओटीआर के माध्यम से करते हैं तो आप पेड ओटीआर यहाँ पर सेलेक्ट कर सकते हैं। इसके बाद फ्रेंड्स यहाँ पर देखिए ई साइन स्टेटस है, आप इस पर क्लिक करेंगे। इसके बाद फ्रेंड्स कुछ इस तरह का इंटरफेस यहाँ पर ओपन होगा, जहाँ पर फ्रेंड्स देखिए आपको नाम, आपका फादर नेम मिलेगा और आप घोषणा करते हैं कि आप पेड श्रेणी में पात्रता रखते हैं, आपके द्वारा जो दस्तावेज है वो सही है और इसके अलावा आप किसी भी अन्य स्वास्थ्य बीमा योजना या मेडिकल पॉलिसी से लाभान्वित नहीं है जिसका राज्य सरकार द्वारा भार वहन किया जा रहा है। तो आप यहाँ पर देखिए फ्रेंड्स ओटीपी या बायोमेट्रिक दोनों ही ऑप्शंस आपको मिलते हैं। अगर आप बायोमेट्रिक करना चाहें तो बायोमेट्रिक कर सकते हैं, ओटीपी करना चाहें तो आपको सिंपली सेंड ओटीपी पर क्लिक करना होगा। इसके बाद फ्रेंड्स जो ओटीपी आपके पास यहाँ पर आएगी वो ओटीपी फ्रेंड्स आपको यहाँ पर एंटर करनी है और इसके बाद फ्रेंड्स सिंपली जो ये वेरीफाई ओटीपी वाला ऑप्शन है यहाँ से आप अपनी उस ओटीपी को वेरीफाई कर लेंगे। तो यहाँ पर फ्रेंड्स इसके बाद आपका देखिए जो ई साइन है वो कंप्लीट हो जाएगा और ई साइन कंप्लीट होने के बाद यहाँ पर देखिए मेक पेमेंट का आपको ऑप्शन मिलेगा, आप इस पर क्लिक करेंगे। इसके बाद फ्रेंड्स कुछ इस तरह का इंटरफेस आपके सामने ओपन होगा। तो यहाँ पर देखिए जो ये मोटिवेटर वाला ऑप्शन है इसको आपको फिल करने की जरूरत नहीं है। यहाँ पर आपको आपका मोबाइल नंबर और आपकी जो मेल आईडी है वो आपको यहाँ पर देनी है और उसके बाद नीचे आपको मेक पेमेंट वाले ऑप्शन पर क्लिक करना होगा। इसके बाद फ्रेंड्स आपके सामने देखिए जो पेमेंट गेटवे है ये ओपन हो जाएगा। अब यहाँ पर देखिए या तो आप कार्ड यूज़ कर सकते हैं या फ्रेंड्स आप नेट बैंकिंग यूज़ कर सकते हैं किसी भी बैंक के। तो यहाँ पर फ्रेंड्स आपको सिंपली आपका जो पेमेंट है वो वेरीफाई या कंप्लीट आपको यहाँ पर कर लेना है और जब आपका पेमेंट यहाँ पर वेरीफाई या कंप्लीट हो जाएगा इसके बाद आपका रजिस्ट्रेशन प्रोसेस भी कंप्लीट हो जाएगा। इसके बाद फ्रेंड्स यहाँ पर देखिए जो आपका ओटीआर है वो ओटीआर में फ्रेंड्स आपने जब आवेदन कर लिया होगा, कंप्लीट हो गया होगा, तो यहाँ पर देखिए एक ऑप्शन मिलता है क्लिक टू डाउनलोड का। तो आप इस ऑप्शन से फ्रेंड्स आपका जो यहाँ पर ये डाउनलोड कर सकते हैं आप इसकी रिसिप्ट को। और यहाँ पर फ्रेंड्स जब आप इस तरह से यहाँ पर इसे डाउनलोड करते हैं तो आपकी जो जानकारी है वो आपको यहाँ पर शो करती है। और फ्रेंड्स यहाँ पर आपसे कहा गया है योजना कर आप यहाँ पर जो भी निजी व सरकारी अस्पताल में जाकर निःशुल्क उपचार की सुविधा का लाभ अब आप ले सकते हैं और जो भी डेट आपकी दी गई है उस डेट से ही आप यहाँ पर उस सुविधा का लाभ ले पाएंगे। योजना से जुड़े सरकारी व निजी अस्पतालों में निःशुल्क इलाज कराया जा सकता है। जन्म मृत्यु विवाह के कारण परिवार के सदस्यों की संख्या में बदलाव होने पर तुरंत जन आधार कार्ड में भी संशोधन कराएं। इलाज के लिए अस्पताल जाएं तो अपना जन आधार कार्ड या जन आधार कार्ड रसीद, आधार कार्ड या पॉलिसी दस्तावेज अपने साथ जरूर लेके जाएं। और इसके अलावा फ्रेंड्स जो हेल्पलाइन नंबर है वो इक्यासी पर आप फ़ोन करके भी आप इसकी जानकारी ले सकते हैं। तो यहाँ पर फ्रेंड्स जो ये योजना है इसकी फ्रेंड्स जो ये पॉलिसी है ये पॉलिसी आप डाउनलोड करके अपने पास ज़रूर रख लें।
तो यहाँ पर फ्रेंड्स मैंने आपको जानकारी प्रोवाइड कर दी है कैसे आप मुख्यमंत्री Ayushman Arogya Yojana 2024 Registration प्रोसेस कंप्लीट कर सकते हैं। स्टेप बाय स्टेप प्रोसेस जो मैंने आपको बताई है, घर बैठे आप यहाँ पर आवेदन कर सकते हैं। अगर आपको हमारा ये वीडियो पसंद आया है तो लाइक सब्सक्राइब एंड शेयर जरूर कीजिए। बाकी की जानकारी के लिए ऐसे ही बने रहिए हमारे साथ, देखते रहिए हमारा यूट्यूब चैनल। Thanks for watching.